युहन्ना रचित सुसमचार सत्रवां अध्याए यिशुन ये बातें कहीं और अपनी आखें आकाश की ओर उठाकर कहा, हे पिता, वे घड़ी आप पहुंची, अपने पुत्र की महिमा कर, कि पुत्र भी तेरी महिमा करे, क्योंकि तुने उसको सब प्राणियों पर अधिकार दिया, कि जिन्हें तुने उसको दिया है, उन सब को वे अनंत जीवन दे, और अनंत जीवन यह है, कि वे तुझ अद्व करके मैंने प्रत्वी पर तेरी महिमा की है और अब हे पिता तु अपने साथ मेरी महिमा उस महिमा से कर जो जगत के होने से पहले मेरी तेरे साथ थी मैंने तेरा नाम उन मनुश्यों पर प्रगट किया जिने तूने जगत में से मुझे दिया वे तेरे थे और तूने उन्हें म मान लिया है अब वे जान गए हैं कि जो कुछ तूने मुझे दिया है सब तेरी ओर से है क्योंकि जो बातें तूने मुझे पहुचा दी मैंने उन्हें उनको पहुचा दिया और उन्होंने उनको ग्रहन किया और सच सच जान लिया है कि मैं तेरी ओर से निकला हूँ और प्रती कि तू ही ने मुझे भेजा, मैं उनके लिए बिंती करता हूँ, संसार के लिए बिंती नहीं करता हूँ, परंतु उनहीं के लिए जिन्हें तूने मुझे दिया है, क्योंकि वे तेरे हैं, और जो कुछ मेरा है, वे सब तेरा है, और जो तेरा है, वे मेरा है, और इनसे मेरी मह निमा प्रगट हुई है, मैं आगे को जगत में न रहूंगा, परंतु ये जगत में रहेंगे, और मैं तेरे पास आता हूँ, हे पवित्र पिता, अपने उस नाम से, जो तूने मुझे दिया है, उनकी रक्षा कर, कि वे हमारी नाई एक हो, जब मैं उनके साथ था, तो मैंने तेरे उस नाम से, जो तूने मुझे दिया है, उनकी रक्षा की, मैंने उनकी चौकसी की, और विनाश की पुत्र को छोड़, उन में से कोई नाश ना हुआ, इसलिए की पवित्र शास्तर की बात पूरी हो, परंतु अब मैं तेरे पास आता हूँ, और ये बातें जगत में क वैसे ही वे भी संसार के नहीं, मैं ये बिंती नहीं करता, कि तू उन्हें जगत से उठा ले, परंतु ये है, कि तू उन्हें उस दुष्ट से बचाए रख, जैसे मैं संसार का नहीं, वैसे ही वे भी संसार के नहीं, सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, तेरा वचन सत् जैसे तुने जगत में मुझे भेजा, वैसे ही मैंने भी उन्हें जगत में भेजा, और उनके लिए मैं अपने आपको पवित्र करता हूँ, ताकि वे भी सत्ति के द्वारा पवित्र किये जाएं. मैं केवल इनी के लिए बिंती नहीं करता, परंतु उनके लिए भी, जो इनके वचन के द्वारा मुझ पर विश्वास करेंगे, कि वे सब एक हों। हम एक हैं, मैं उन में और तु मुझ में, कि वे सिद्ध होकर एक हो जाएं, और जगत जाने कि तु ही ने मुझे भेजा, और जैसा तुने मुझ से प्रेम रखा, वैसा ही उन से प्रेम रखा। हे पिता, मैं चाहता हूँ कि जिन्हें तुने मुझे दिया है, जहां मैं हूँ, वहां वे भी मेरे साथ हों, कि वे मेरी उस महिमा को देखें, जो तुने मुझे दी है, क्योंकि तुने जगत के उत्पत्ति से पहले मुझ से प्रेम रखा। हे धार्मिक पिता, संसार ने मुझे नहीं जाना, परंतु मैंने तुझे जाना, और इन्होंने भी जाना, कि तुही ने मुझे भेजा, और मैंने तेरा नाम उनको बताया, और बताता रहूँगा, कि जो प्रेम तुझ को मुझ से था, वे उनमे रहे, और मैं उनमे रहूँ झाल झाल